महाराष्ट्र राज्य का bhiwandi शहर, bhiwandi शहर का ये वराला झील जो प्रसिद्ध देवी वराल देवी के नाम पर वराल देवी तालाब के नाम से जाना जाता है। यहीं पे बगल में स्थित बहुत पुराना वराल देवी का मंदिर भी है, जिनके नाम से ये तालाब का नाम varala Talab, वराल देवी तालाब के नाम से जाना जाता है। ये तालाब इतना बड़ा है कि अगर इस तालाब का एक चक्कर लगाएंगे तो आपको 4 से 5 किलोमीटर तक चलना पड़ सकता है। ये बहुत पुराना तालाब है जो कभी नहीं सूखता। और बताया जाता है कि यहाँ पे मराठी की सुपरहिट फिल्म माहेरची साड़ी की भी शूटिंग यहीं पे हुई थी। तो इस तालाब के बारे में जो कुछ भी है मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे सामने देख सकते हैं, सामने जो दिखाई दे रहा है ये कामत घर है। यहाँ पे चारों तरफ आबादी ये है और इतने बड़े तालाब के चारों तरफ आबादी। ये जो एरिया दिखाई दे रहा है ये मानसरोवर का एरिया बोलते हैं, इसको मानसरोवर बोलते हैं। और यहाँ राइट साइड में जो था वो कामतघर का था। और मैं जहाँ पे खड़ा हूँ, मेरे पीछे जो एरिया आता है वो पद्मानगर बोला जाता है। यहीं पे देख सकते हैं, यहीं पे वराल देवी का ये मंदिर है जो बहुत पुराना मंदिर है और यहाँ पे भक्तों की हमेशा भीड़ रहती है। और यहीं पे बगल में ही हनुमान जी का एक मूर्ति है जो लगभग 60 फुट ऊंची मूर्ति है। अभी मैं वो भी दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं ये हनुमान जी की मूर्ति है जो लगभग 60 फुट ऊंची मूर्ति है ये, और बहुत विशाल मूर्ति बनाया गया है। और यहीं पे बगल में एक बहुत पुराना दरगाह भी है। ये सब कुछ एक आसपास में ही यहीं पे है, तालाब के किनारे पे ही ये सब कुछ। ये दरगाह देख सकते हैं, ये बहुत पुराना दरगाह है और इस दरगाह के पास मैं खड़ा हूँ। और यहाँ से ये देख सकते हैं ये रोड, इसी तरह तालाब के चारों तरफ ये इसी तरह का रोड है। और यहाँ पे ये सामने पहाड़ी दिखाई दे रहा है, कितनी हरियाली है और कितना बेहतरीन ये रोड है। और यहीं पे अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि एक बहुत बड़ा गार्डन भी है, एक पार्क भी है, वहाँ पे भी मैं लेके चलता हूँ। लेकिन उसके पहले यहाँ पे देखेंगे, ये यहाँ पे मेला लगा हुआ है, फैमिली मेला है यहाँ पे। अच्छा, यहाँ पे देख के ऐसा लग रहा है कि अभी ज़्यादा लोग हैं नहीं, लेकिन रात को यहाँ पे भीड़ होने वाली है ऐसा लग रहा है। यहाँ पे कुछ झूले भी हैं और बच्चों के लिए यहाँ पे कुछ इस तरह के राइड्स हैं यहाँ पे। ये सब देख के ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे भीड़ होने वाली है, रात में भीड़ होती होगी। दिन में अभी यहाँ पे ज़्यादा भीड़ नहीं दिखाई दे रहा है। पार्क के अंदर भी कुछ लोग होंगे। अभी मैं यहाँ से निकल रहा हूँ और आपको दिखाता हूँ पार्क।
यहाँ पे देख सकते हैं ये स्ट्रीट फूड के भी बहुत से यहाँ पे दुकानें लगी हुई हैं और बहुत बेहतरीन बेहतरीन स्ट्रीट फूड भी यहाँ पे मिलता है। यहाँ से पार्क के अंदर एंट्री होता है। देख सकते हैं ये कितना लंबा पार्क दिखाई दे रहा है। यहाँ से देखेंगे तो आखिर नहीं दिखाई दे रहा है। पार्क बहुत लंबा है, पूरा आखिर तक चलते हैं और देखते हैं कि ये पार्क, ये बिल्कुल तालाब के तट पे ही ये पार्क बना हुआ है। यहाँ पे पैदल चल रहे हैं कुछ लोग। बताया जाता है कि यहाँ पे सुबह के वक्त जो है जॉगर्स की बहुत भीड़ होती है। स्वास्थ्य के प्रति उत्साह लोगों के लिए एक पसंदीदा जगह है। सुबह के समय ये जगह जॉगर्स से एकदम भरी हुई होती है और यहाँ पे बहुत भीड़ होता है। और दिन में भी यहाँ पे कुछ लोग एकांत में कुछ सुकून पाने के हिसाब से यहाँ पे कुछ लोग आते हैं। दिन में भी यहाँ पे ऐसा नहीं रहता है कि खाली रहता है। इस पार्क में लोग आके बैठे रहते हैं और फैमिली के साथ आते हैं। बच्चों के लिए भी अच्छा जगह है यहाँ पे। ये एक टूरिस्ट पैलेस नहीं है, लेकिन यहाँ के स्थानीय लोगों के लिए ये एक सुकून का जगह है जहाँ पे यहाँ बच्चों के साथ कुछ पल बिता सकते हैं। यहाँ के स्थानीय लोगों के लिए उलझन भरी ज़िंदगी से एकांत और कुछ शांत का पल बिताने के लिए ये एक अच्छा जगह है। इस पार्क में आमतौर पर सप्ताह और सार्वजनिक छुट्टियों पर ज़्यादा भीड़ होती है। बताया जाता है कि यहाँ पे सप्ताह की जो छुट्टियाँ होती हैं और सार्वजनिक छुट्टियाँ होती हैं उस वक्त ही इस पार्क में भीड़ होती है और ये बहुत बड़ा पार्क है। हाँ, यहाँ पे सुबह के वक्त बताया जाता है कि योगा और जॉगिंग के लिए बहुत अधिक लोग आते हैं और यहाँ का वातावरण जो है बहुत बेहतरीन दिखाई दे रहा है। बहुत स्वच्छ वातावरण यहाँ पे, आबो हवा यहाँ का बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। ये सब यहाँ पे ग्रीनरी भी ज़्यादा है और चारों तरफ से पेड़ पौधे भी हैं और यहाँ पे झील भी है बगल में। इस वजह से ये जगह बहुत ही सुंदर जगह दिखाई दे रहा है। यहाँ देख सकते हैं ये जो इतना बड़ा तालाब है, इसके चारों तरफ आबादी है। ये शहर के एक तरह से बोलेंगे तो बीच में नहीं है, लेकिन जो है ये शहर के अंदर ही है। यहाँ पे ये भिवंडी रोड रेलवे स्टेशन से लगभग ये 3 किलोमीटर की दूरी पर ये झील स्थित है।
भिवंडी रोड रेलवे स्टेशन से 3 किलोमीटर की दूरी लगभग लगभग पड़ेगा, जो भिवंडी शहर के अंदर आना पड़ेगा। और ये धामनकर नाका आता है। धामनकर नाका से लगभग 500 मीटर की दूरी पर ये वराल देवी तालाब है। ये बहुत बड़ा तालाब है। ये एक बहुत बड़ा पर्यटन स्थल नहीं है, लेकिन यहाँ के स्थानीय लोगों के लिए एक बहुत ही खूबसूरत और सुकून का पल बिताने का एक बहुत अच्छा जगह है, जहाँ की स्वच्छ हवा और खूबसूरती को देख सकते हैं। और बच्चों के लिए भी यहाँ पे जगह है जहाँ और कुछ खेल सकते हैं। कोई सुविधा नहीं है यहाँ पे, कोई सुविधा नहीं है बच्चों को या जॉगर्स के लिए कोई सुविधा नहीं है, सिर्फ चल सकते हैं और यहाँ पे घूम सकते हैं। बाकी यहाँ पे नगर पालिका के तरफ से यहाँ पे कुछ तो होना चाहिए, इसके अंदर कुछ रहना चाहिए। जॉगिंग के लिए जितने लोग आते हैं उनकी सुविधा को देखते हुए सुविधा के लिए कुछ तो यहाँ पे रहना चाहिए, लेकिन पार्क के अंदर कुछ भी नहीं है, एकदम सीधा सीधा पार्क ही पार्क है और चारों तरफ सिर्फ पेड़ और पौधे दिखाई देते हैं। यहाँ पे विसर्जन के दौरान, यहाँ पे गणपति विसर्जन के दौरान यहाँ पे मूर्तियाँ विसर्जन की जाती हैं। अभी दशहरा जब आएगा तो ये अपना दुर्गा पूजा में भी यहाँ पे मूर्ति विसर्जन होता है और यहाँ पे बहुत भीड़ होता है इस तालाब में। ये था भिवंडी का वराल देवी तालाब, जो भिवंडी वासियों के लिए साफ और सुंदर जगह है, जहाँ पे अपनी फैमिली के साथ कुछ सुकून का पल बिता सकते हैं।